जजाननम भूत गणादिसे वितं कपित्त जंबु फल्चारू भक्षणं उमासुतं शोक विनाशकारकं नमामि विघनेश्वर पादपंक जब गणपती बप्पा मोरेया गणेश चतुर्ती की आप सभी को अनेकानेक शुब काम नाएं शुब के प्रतीक है गणेश्ट चतुर्ती एक ऐसा पर्व जो बहुत सारी खुशियां लेकर आता है और आज है टेस्टी तेज़ेस आप में से बहुत सारे लोग तो बाजार से मोदक खरीद रहे हुँगे बहुत सारे लोग सोची रहोंगे ये मोदक आखिर बनाए कैसे बहुत सारे ये सोच रहोंगे कि मोदक बना तो लें बट अगें चीनी, मीठा, क्या करें अगर घर पर मीठा बनाएंगे तो खाने का भी मन करेंगा और वजन भी बढ़ेगा और स्वास्ते भी खराब होगा तो आये अपनी मिठाइओं को बनाने का पारमपरित तरीका है उसकी तरफ लॉचते हैं जहां अचीनी थी नचीनी के प्रयोग थे फैसे बॉदक बनाने के आपको तीन प्रकार से मोड़क बनाने की तरीका बताएंगे और ये जो तीनों तरीके हैं इसमें एक भी तरीके वे चीनी नहीं प्रयोग होगी, मैदा नहीं प्रयोग होगा, किसी तरहा कोई आटा नहीं प्रयोग होगा, ये तीन तरहा के तीन टेस्ट के अमेजिक मोदक आप घर पर बना कर रखें, बच्चों को खूब किलाईगे, ये है प्रोटीन है बिकाज इसमें ड्राइफ रूट्स है और बहुत सारी ऐसी चीजें और सबसे बड़ी जीज यह आपकी हापी हॉर्मोन को जंडरेट करेगा क्योंकि यह मीठा है बद्देन नुकसान नहीं करेगा क्योंकि इसमें चीनी नहीं है शुगर नहीं है तीन तरीके तीन टेस्ट के मोदग बनाने के बहुत अधिक बात नहीं करते हैं सीधा सीधा चलते हैं हमारी रसोई में और जानते हैं बिना गैस बिना चूला बिना चीनी बिना आटा बिना मैदा की आखिर यह मोदग कैसे बनेंगे जो स्वास्त के लिए या जबान के लिए और स्वास्ते के लिए अच्छा है काजू कतली मोदक बिनाने के लिए पहले हम दूद ले लेते हैं और उसमें थोड़ा सा केसर डाल करके इस इच्छे से मिक्स करके रख देते हैं ताकि ये केसर मिल्क हमारा रेडी हो जाए हमने काजू ले लिया हैं इनको अच्छे से ग्राइंट कर देना और पाउडर जैसे ही नहीं हलका हलका स्टिकी हो जाएगे इतना हम इसे कर देंगे अब इसको निकाल लीजे इसमें दो चमच हम शकर यानि जागरी पाउडर डाल देते हैं और इसको हाथ की हेल्प से यह थोड़ा सा इसक में इलाइची का पाउडर भी डाल दीजे जो घर पर ही बना हुआ है और हाथ की हल्प से आटे की तरह इसे गूट लेना इसमें थोड़ा लिक्विड डालने के लिए जो हमने केसर का दू तयार किया था उसको डाल दीजे और हाथ से ही इतना फिल करना है कि वो साइट से बाहर आना शुरू हो जाग तब ही शेप आएगा तो इसको अच्छे से फिल कर दीजे और फिर इसको बंद करेंगे टाइटली पूरा बंद करना है और जो भी साइट से हमारे जो फिलिंग है वो बाहर निकल रहे है उसको हटा दीजे उसको फूर्दर यूस करेंगे नेक्स्ट मोदग बनाने के लिए यह हमने अच्छे से अपने हाथों की हिल्प से और मोल्ड की हिल्प से इसको शेप दे दी है अब थोड़ी देर अच्छे टाइटली बन करने के बाद आप इसको खोल दीजे और जो आप खोलेंगे तो यह हमारा मोदग पूरी तरह से तयार है यह हमने तयार कर लिया है थोड़ा-थोड़ा खुड़दरा-खुड़दरा सा हुआ है क्यों हुआ है यह मैं आपको अगले वाले मोदग में बताती हूँ तो इसको और स्मूध हम कर सकते हैं तो अगला वाला जो सेकिंट रेसिप है वो देखना ना बोलें अब यह जो बचा हुआ थोड़ा सा है यह हम आपको दिखा रहे हैं आपके पास मोल्ड नहीं है तो क्या आप बिना मोल्ड के इसको नहीं बना सकते हैं बिलकुल बना सकते हैं ऐसे अपने हाथों को ग्रीस कीजिए और लड़ू जैसी आकरती इसकी बना दीजिए और फिर इसके बाद हाथ से हम दीरे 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 इसे जैसी आकरती बहुत आसानी से दे सकते हैं. तो इस नोट नेसेसरी कि हमारे बस मोदक मोल्ड हो, सब्सक्राइए अब हम इसे बनाएंगे. मोदक मोल्ड आपम्... इसी ओजाता है, बस शेप देना उतनी बात है. यह हमारा बिना मोल्ड के हाथ से बना हुआ मोदग तेयार अब हम चलते हैं हमारी दूसरी रेसिपी पर यह हमारा पहला जो काजु कटली मोदग है वो absolutely ready हो गया है और अब यह जो केसर मिल्क था इसमें जो केसर बीच-बीच में है उससे हम इसको थोड़ा सा डेकुरेट भी कर सकते हैं ताकि और खुपसूरत लगे सुन्दर लगे तो यह जो केसर थे वो हमने दूद में से निकाल के इसमें डेकुरेट कर दी है दूसरा हम बनाने वाले हैं नारियल, ड्राइड नारियल को कदुकस किया हुआ हमने ले लिया है और इसमें हम जागरी पाउडर, अगेन नो शुगर, हम सिर्फ जागरी पाउडर शक्कर यूज कर रहे हैं से मिला दीजे, यही जो केसर का मिल्क था उसको डाल करके बास इसका अच्छे से डो बना दीजिए, इसको हमने मिक्स कर लिया है, यह डो हमारा पूरी तरह से रह दी होगा, यह सबसे इजी है, इसमें वो क्या आता है न, मिल्क कौन सा प्रोसेस्ट टाइप वो लगाता है, बट उसकी जरुरत ही नहीं है, अपने हाथों को ग्रीस किया, अब यह अपने आप वो काते न, पिछली बार वाला थोड़ा स्मूध नहीं था तो क्यों, पहले से हाथों से ग्रीस करके सा लड दिया, अब इसको आप खोलिए, अरे वा, देखो अब कितनी अच्छी शेप आई है, वा जी वा, हमारा सेकेंड, कोकोनेट इंजागरी मोदक, आपसुलीटली रेडी है, और इसको हम रख देते हैं, यह हमारा दूसरा मोदक हो गया, अगैन, आप इनमें से कोई सा भी चू हम से बना लेता है, अगैन, ताकि यह नहीं सूचें को नहीं, बिना मोल्ड के नहीं बना सकते हैं, तो इसको हमने हाथ से दे दिये है, और इसको भी हम रग देता है, यह हमारे दो recipe ready हो गया, आईए चलता ही, तीसरी recipe के और, यहां पर हमने थोड़े से almonds, थोड़े से काoun लेकर के उनका fine powder बना दिया है और यह हमने कुछ dates soak करके रखे थे तो इनको de-seed कर लीजे और इसको भी हमें अच्छे से और यह जो हमने थोड़ा सा इसमें coconut dried ले लिया थोड़ा सा लाइची powder डाल दिया और यह सब अब ही जो हमने dates को ग्राइंड किया था अच्छे से उसी में यह भी डाल दीजे और इसको अच्छे से grind कर लीजे फिर अपने हाथ की support से से dough जैसा बना दीजे इस बार हम मोदक मोल्ड यूजी नहीं कर रहा है हम हाथ से ही इसको बना रहे हैं बहुत सिंपल है आप असाने से बना सकते हैं इसमें सिर्ड्राइ फ्रूट्स है थोड़े से बना सकते हो आप तो यह हमारा हो गया काजु कतली वाला मोदक यह हो गया coconut जागरी यह हो गया dry fruit coconut and dates भोग लगाना मत भूलिएगा खाने से पहले